हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हॉट मिल्क cake. अब इस cake को बनाने के लिए फ्रेंड्स आज हम बिल्कुल भी ओवन का यूज़ नहीं करेंगे, अंडा भी नहीं डालेंगे इसमें, साथ में कोई coco powder, चॉकलेट इसमें हम यूज़ नहीं करेंगे और कोई भी इसमें हम मेजरिंग स्पून या फिर कप यूज़ नहीं करेंगे। सिंपल घर की कटोरी और चम्मच के साथ इसको बनाएंगे। और ये यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार भी इस cake को बना रहे हैं तो आप बिल्कुल perfect cake बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए फिर बनाते हैं इसको फटाफट। तो इस cake को बनाने से पहले सबसे पहले हमें इस तरीके से एक मोल्ड ले लेना है। आप इसकी जगह कोई भी चकोर वाला जो मोल्ड है वो भी ले सकते हैं या फिर सिंपल अपने घर में जो बड़े कटोरे या टिफ़िन होते हैं ना, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हम ऑयल के साथ अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद इस पर हम इस तरीके से एक बटर पेपर लगा देंगे। अब बटर पेपर लगाने से जो हमारा cake है उसे डीमोल्ड करना बिल्कुल आसान हो जाएगा। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप एक से दो छोटी चम्मच इसमें मैदा डाल दें और उसको अच्छे से कोट कर लें। तो चलिए बिल्कुल बढ़िया से मैंने हमारा मोल्ड तैयार कर लिया है, इसको साइड में रखेंगे।
अब इसके बाद हम गैस पर इस तरीके से कोई कढ़ाई या फिर बड़ा वाला भगोना रखेंगे और इसके अंदर हम पहले नमक डालेंगे। तो नमक डालने से फ्रेंड्स जो हमारा बर्तन है वो नीचे से बिल्कुल भी जलेगा नहीं। और साथ में उसके बाद हम इस तरीके से कोई भी एक प्लेट या फिर कोई कटोरी रख देंगे ताकि जो हमारा cake का टिन है उसको थोड़ी सी हाइट मिल जाए। अब जब उसको हाइट मिलेगी फ्रेंड्स तो उसकी वजह से जो हमारा cake है वो नीचे से जलेगा नहीं। तो बस अब इसे हम ढक्कन लगाएंगे और लो फ्लेम पे चार पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे।
अब इसके बाद हम आंच पर पैन रखेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे तीन चौथाई कप दूध, यानी एक कप से थोड़ा सा कम इसमें हमें दूध डालना है। और दूध डालने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक तिहाई कप चीनी, यानी आधा कप से थोड़ी सी कम इसमें हमें चीनी डालनी है। तो चीनी को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके आपको थोड़ा मीठा वाला cake ज़्यादा खाना पसंद है तो आप यहाँ आधा कप तक भी चीनी इसमें डाल सकते हैं। और अभी इसी कटोरी से हम एक चौथाई कप या एक चौथाई कटोरी रिफाइंड ऑयल लेंगे। रिफाइंड ऑयल की जगह आप यहाँ देसी घी या बटर भी यूज़ कर सकते हैं। बस अब इसमें हाई फ्लेम पर हम एक अच्छा सा उबाल आने देंगे या फिर इसको थोड़ा सा हम जब तक कुक कर लेंगे जब तक कि जो चीनी है वो पूरी तरीके से मेल्ट नहीं हो जाती। जैसे अभी आप देख भी रहे हैं इसमें बढ़िया सा उबाल आ गया और चीनी भी इसमें अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो बस आंच को हम बंद कर देंगे और अब इसके बाद हम लेंगे एक बड़ा बोल ताकि सारी चीज़ों को मिक्स करना हमें इजी हो जाए। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक कटोरी मैदा। अगर आप ये cake मैदा के साथ नहीं बनाना चाहते तो आप यहाँ गेहूं का आटा यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग पाउडर फ्रेंड्स हमें इस तरीके से भर कर नहीं लेना है, पहले हमें अपनी फिंगर से इस तरीके से इसको लेवल कर लेना है। ये देखिए ऐसे हमें लेवल करके लेना है। और इसी तरीके से हम एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा लेंगे। ये देखिए बिल्कुल लेवल करके ही हमें लेना है। अब इसके बाद हम दो छोटी चम्मच भर के डाल देंगे इंस्टेंट कॉफ़ी पाउडर। तो कॉफ़ी पाउडर जो भी आपके पास घर में है आप वो यूज़ कर सकते हैं। बस अब इन सारी चीज़ों को एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो बढ़िया से इसको मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर हमने जो दूध उबाल कर रखा हुआ है ना, वो इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे एक ही डायरेक्शन में इस तरीके से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, एक चीज़ को बिल्कुल हल्के हाथों से एक डायरेक्शन में डायरेक्शन में चलाते हुए मिक्स करना है। उल्टा पुल्टा बिल्कुल भी मत मिक्स कीजिएगा, नहीं तो जो एयर इसके अंदर हम लोक करेंगे वो सारी निकल जाएगी और हमारा cake बिल्कुल भी अच्छे से फूलेगा नहीं। और दूध भी हमें थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना है और इस बैटर को बस जब तक ही मिक्स करना है जब तक कि जो इसकी गुठलियाँ वो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाती। तो जैसे अभी आप देख सकते हैं बैटर में गुठलियाँ बिल्कुल ख़त्म हो गई है, अच्छे से बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो एक बार इसको हम चेक कर लेंगे। अभी मुझे ये बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो जो दूध हमने करीबन एक छोटी चम्मच के आसपास मैंने बचा के रखा था वो भी इसी स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स टोटल मैंने यहाँ तीन चौथाई कप जो हमने दूध लिया था वो सारा यूज़ कर लिया है। बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बैटर हमें इस तरीके का तैयार करना है फ्रेंड्स। ये जो बैटर है अभी बिल्कुल रिबन कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार हुआ है, यानी ये जो बैटर जैसे गिर रहा है उसके बाद वो पहले इकट्ठा हो रहा है, फिर बैटर में मिक्स हो रहा है। तो इसी तरीके का हमें बैटर तैयार करना है। अगर इससे थोड़ा पतला बैटर हुआ तो जो हमारा cake है वो सेंटर में से बैठ जाएगा, अच्छे से फूलेगा नहीं। तो अब हमारा जो बैटर है वो बहुत बढ़िया से फूले, सॉफ्ट स्पॉन्जी हमारा cake बनकर तैयार हो, उसके लिए इसमें हम डाल देंगे दो छोटे चम्मच सफ़ेद सिरका यानी वाइट विनेगर। और वाइट विनेगर डालने के बाद फ्रेंड्स अगेन हमें एक ही डायरेक्शन में बिल्कुल हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है तब तक कि जो हमारा ये सफ़ेद सिरका है वो बैटर के अंदर मिक्स नहीं हो जाता। ये देखिए जैसे ही मैंने इसमें सफ़ेद सिरका डाला हमारा बैटर हल्का सा फ्लफ़ी हो गया है। तो बस अब इस स्टेज पे इसको हमें रखना बिल्कुल भी नहीं है। इस बैटर को हम सीधा हमारे ग्रीस की हुई टिन के अंदर ट्रांसफ़र करना है और उसके बाद इसे हम हल्का सा टैप कर लेंगे ताकि जो इसके अंदर एयर बबल्स हैं वो निकल जाए। अब इसके बाद इस पर मैं थोड़े से बादाम और कद्दू के जो बीज है वो डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो सिंपल इसको इसी तरीके से बना सकते हैं या फिर आप अपने मनपसंद तरीके से इसे गार्निश कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ चोको चिप्स वगैरह भी डाल सकते हैं या अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स या नट्स इस पर डाल सकते हैं। तो जैसे भी आपको पसंद हो उसी हिसाब से आप इसे गार्निश कर लें। तो बस अब इस cake को हम रखेंगे हमारी प्री हीटेड कढ़ाई के अंदर और इसे हम ढक्कन लगाकर कम से कम 30 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपने ध्यान रखना है कि इसका जो ये ढक्कन है वो कहीं से भी खुला नहीं होना चाहिए। अगर हल्का सा भी ये खुला होगा तो भी हमारा cake अच्छे से फूलेगा नहीं। तो इधर मैंने cake को करीबन 35 मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो एक बार हम इसको चेक कर लेंगे। ये देखिए cake बिल्कुल अच्छे से फूल गया है। तो cake अच्छे से बेक हुआ है या नहीं इसको चेक करने के लिए हम नाइफ या टूथपिक इसके सेंटर में डालेंगे और इस तरीके से इसको चेक करेंगे। ये देखिए बिल्कुल टूथपिक क्लीन निकला है, कहीं से भी गीला बैटर इसमें नहीं है, यानी हमारा जो cake है वो बहुत अच्छे से बेक हो गया है। तो बस आँच को हम बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे और एक बार अच्छे से ठंडा होने देंगे।
तो इधर cake बिल्कुल बढ़िया से ठंडा हो गया। अब इसके बाद हम नाइफ से इसके जो किनारे हैं इसको इस तरीके से अलग कर लेंगे ताकि अगर ये कहीं से cake टिन पे चिपका हुआ है तो वो निकल जाए। बस इसके बाद इसे हम प्लेट पर उल्टा करेंगे। ये देखिए बिल्कुल आराम से ये जो cake है निकल जाता है। तो बटर पेपर लगाने का यही फ़ायदा होता है कि बिल्कुल भी ये जो cake है वो हमारा चिपकता नहीं है टिन के अंदर। तो ये देखिए बिल्कुल बढ़िया से हमारा coffee cake बनकर तैयार हो गया है और ये देखिए कितना ज़्यादा Spongy cake बना है। और मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, मेरे कट करने से ही आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि जो हमारा cake है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ है। और इसे मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा सॉफ्ट और Spongy cake बना है, बहुत ही बढ़िया cake बनकर तैयार हुआ है बिना किसी मेजरिंग कप या स्पून के। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये सभी को ज़रूर पसंद आएगा, बहुत टेस्टी cake बनता है। तो आई होप ये सिंपल सी Recipe आपको पसंद आई है। अगर थोड़ी सी भी आपके लिए यूज़फुल रही है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिए। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं और ऐसी ही सिंपल सी Recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर आपसे एक नई Recipe के साथ में।